दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटीब चैनल पर दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूं सुमो कोल टैबलेट का रिव्यू दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो मार्केट में सुमो कोल टैबलेट आती है इसके क्या-क्या यूजेज हैं क्या-क्या तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखना अब इस वीडियो में आपको मैं दवाई के वारे में उस्ते जशे पहले दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें क्योंकि हम लिए चाहिए निस इस गया से जैल 먲 σन यह कौन से कंपनी बनाती है और इसके MRP कितनी है और क्या-क्या composition से मिलकर यह दवाई बनी है सबसे पहले हम यह जा लेते हैं तो दोस्तों सुमु को टैबलेट आती है यह यह outcome laboratory companies को बनाती है outcome company काफी बड़ी फार्मा company है जो की काफी अच्छी genuine medicine बनाती है और बात करते हैं इसके MRP की तो इसका MRP है 41 रुपे और एक पत्ते के अंदर दस गोलिया निकलती है और बात करते हैं इसके composition के बारे में तो दोस्तों इसके अंदर होता है पैरासीटामोल 500 mg और फैनिल्फिल हाइट्रोग्लोराड होता है इसके अंदर 25 mg यह चारो साल्ट से मिलकर यह दवाई बनी है अब बात कर लेते हैं इसके यूजिस के बारे में किन-किन कामों में इसका इसका इस्तमाल किया है तो दोस्तों मौसम चेंज होने वे पर सीजनली जो प्रॉलम्स होती है जैसे सर्दी है खांसी है जुखाम है बुखार है उन सब कंडिशन में इस दवाई का इस्तमाल किया जाता है जैसे कि आप अब भी देख रहे हो कि मौसम चेंज हो रहा है सर्द और गरम दोनों एक स इस्तमाल कर सकते हैं काफी अच्छी दवाई काफी अच्छा रिलीफ मिलता है आसंति radio mm ब्लता जैसे कि मौसम होता है बरसात होती है बरसात होने पर क्या होता है दोसटों वारल बगहरा जो है काफी हो जाता है साथ में ठंड भी लगती है तो आप यह सुमो पूल यह शुबे शाम फानी के साथ खाना खानी के बाद चार से पास दिन तक आप इसको रेगुलर लेंगे तो आपका जुखाम हो चाहें खासी हो चाहें बुखार यह सारी प्रॉलम आपकी ठीक हो जाएगी और काफी अच्छी दवाई है और आपको यह दवाई किसी भी आपके नज़ती की मेडिकल स्टोर पर आसानी चे मिल जाएगी हर जगे अब बात करते हैं इसके साइड एक्ट के बारे में दोस्तों इस दवाई के थोड़े बहुत साइड इफ्यक्त भी है जैसे कि हलकी सी मेटिंग की प्रॉलम हो सकती है स्टोमक पेन वगरे की प्रॉलम हो सकती और दोस्तों फिर भी आपको इस Sumo Gold Tablet से related कुछ पूछना हो या आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में